Hello students, welcome to the digital classroom of Lalbagh Girls Inter College. I am Mrs R Singh. मेरा आज का लेक्चर Class12 स्टूडेंट्स के लिए है। स्टूडेंट्स, आज आप पढ़ेंगे राष्ट्रीय आय की गणना की विधियाँ। राष्ट्रीय आय की गणना करने के लिए चार विधियाँ होती हैं। पहली उत्पादन विधि, जिसको प्रोडक्शन मेथड कहते हैं। दूसरी आय विधि, जिसको इनकम मेथड बोलते हैं। तीसरी होती है मिश्रित विधि यानी मिक्स्ड मेथड, और चौथी है व्यय विधि यानी एक्सपेंडिचर मेथड। पहले इन सब का एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन समझ लीजिए। उत्पादन विधि क्या होती है? इस प्रणाली में राष्ट्रीय आय को उत्पादन की दृष्टि से देखा जाता है। इसे वस्तु सेवा प्रणाली भी कहते हैं। इसमें देश के समस्त उद्योगों, कृषि और अन्य प्रकार के व्यवसायों की कुल उपज का मूल्य चालू कीमतों पर निकालकर और इसमें से चल और अचल प्रतिस्थापन को घटाकर जो शुद्ध उत्पत्ति बचती है वो उस वर्ष की राष्ट्रीय आय होती है। आय विधि में राष्ट्रीय आय का अनुमान देश के विभिन्न व्यक्तियों के विभिन्न वर्गों की आय को जोड़कर किया जाता है, जिसमें आय को पांच वर्गों में बांटा जाता है। कर्मचारियों की मजदूरी और वेतन, गैर कंपनी व्यापारियों की आय, व्यक्तियों को किराए की आय, कंपनियों के लाभ और ब्याज से आय। इन वर्गों के योग को जोड़कर राष्ट्रीय आय ज्ञात कर ली जाती है। इस प्रणाली से राष्ट्रीय आय का अनुमान करने का लाभ यह है कि इससे देश के विभिन्न वर्गों के बीच राष्ट्रीय आय के वितरण का भी पता चल जाता है चल जाता है। तीसरी है मिश्रित विधि, जिसके अंतर्गत उत्पादित रीति और आय रीति दोनों का ही प्रयोग किया जाता है। जिन उद्योगों और व्यवसायों में उत्पादन से संबंधित आंकड़े उपलब्ध होते हैं, उनमें उपज मूल्य को ज्ञात करने के लिए उत्पादन प्रणाली का प्रयोग कर लिया जाता है। जिन व्यवसायों में ये आंकड़े उपलब्ध नहीं होते, उनमें आय प्रणाली से आय ज्ञात कर ली जाती है। चौथा है व्यय विधि। इस प्रणाली के अंतर्गत राष्ट्रीय आय को ज्ञात करने के लिए वर्ष भर में वस्तुओं और सेवाओं पर किए जाने वाले कुल व्यय को जोड़ा जाता है। व्यय को सामान्यतः दो मदों पर किया जाता है, उपभोग वस्तु पर व्यय और निवेश वस्तुओं पर व्यय।
राष्ट्रीय आय एक वर्ष के दौरान एक देश की सरकार तथा सभी व्यक्तियों द्वारा किए गए समस्त उपभोग व्यय और निवेश व्यय का कुल योग है। इसमें कुल राष्ट्रीय उत्पाद में निम्नलिखित को सम्मिलित करते हैं। व्यक्तिगत उपभोग व्यय, सकल घरेलू निजी विनियोग, सरकार द्वारा वस्तुओं और सेवाओं के क्रय का मौद्रिक मूल्य, विशुद्ध विदेशी विनिमय और सकल लोक विनियोग।